मुख्यमंत्री hemant soren आज सारथी योजना का शुभारंभ करेंगे। मुख्यमंत्री hemant soren योजना का शुभारंभ युवाओं को निःशुल्क प्रशिक्षण इस योजना के तहत दिया जाएगा। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, cm hemant soren आज सारथी योजना का शुभारंभ करेंगे और इस योजना के तहत युवाओं को निशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो लगातार युवाओं के हित में मुख्यमंत्री hemant soren कई योजनाएं चला रहे हैं और इसी के तहत आज एक और बड़ी सौगात सारथी योजना का शुभारंभ मुख्यमंत्री करेंगे। और संवाददाता राजेश इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। राजेश, युवाओं के हित में एक और योजना सारथी योजना, इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री आज करेंगे, क्या पूरी जानकारी और तैयारी क्या है?
जी बिल्कुल, राजधानी Ranchi के आर्यभट्ट सभागार में सारथी योजना का शुरुआत मुख्यमंत्री के हाथों से किया जाएगा और इसको लेकर के तैयारियां पूरी कर ली गई है। यह योजना के तहत जो जेपीएससी, यूपीएससी की तैयारी ग्रामीण क्षेत्र के जो छात्र छात्राएं हैं या जिला के जो लोग आते हैं यहाँ पे राजधानी में पढ़ने के लिए, उन लोगों को निःशुल्क सरकार के द्वारा तीन महीने तक दिया जाएगा शिक्षण। उसके बाद में अगर यह छात्र छात्राएं या दिव्यांग जो भी लोग इससे जुड़ेंगे मिशन के तहत, वो छात्र छात्राएं अगर इस प्रतियोगिता परीक्षा में सफल नहीं होते हैं तो उनको सरकार के तरफ से एक हजार रुपये मानदेय की राशि प्रत्येक महीना देने के काम करेगी। वहीं दिव्यांग छात्र को पंद्रह सौ रुपये देने का काम होगा। इस सारथी योजना से जुड़ने के लिए एक ऐप तैयार किया गया है, जिस ऐप के तहत जो भी छात्र इच्छुक होंगे वो झारखंड के हों और वो इस ऐप के माध्यम से इस सारथी योजना से निःशुल्क अपना जो भी तैयारी की कोचिंग करते हैं, जो प्राइवेट में काफ़ी पैसे देकर खर्च करते हैं, उसके लिए सरकार यह निःशुल्क योजना लाई है और उसके माध्यम से ये अपने तैयारियां करेंगे और किसी भी कंपटीशन एग्जाम में बैठने की कोशिश करेंगे। सरकार की जो ये योजनाएं हैं ये ग्रामीण क्षेत्रों में धरातल पर उतरे, उसके लिए सभी अधिकारियों को खास दिशा निर्देश दी जा रही है कि जो सुदूरवर्ती ग्रामीण क्षेत्र के ट्राइबल आदिवासी छात्र छात्राएं हैं, दिव्यांग हैं, वो उन्हें इस सारथी ऐप की सुविधा दी जाए और उसके साथ ये मिशन में ये सभी छात्र छात्राएं सरकार के जो सारथी योजना है उसके तहत अपनी पढ़ाई पूरी करें और उसके साथ ही जेपीएससी, यूपीएससी की परीक्षा को पास करें। सरकार की यही योजना है और इसी योजना के तहत राज्य के सभी जिलों में इस योजना की आज शुरुआत मुख्यमंत्री के कर कमलों के द्वारा किया जाएगा, ताकि जो आदिवासी छात्र छात्राएं हैं उन्हें रोजगार मिल सके। अगर ये रोजगार नहीं पाते हैं तो सरकार की तरफ से प्रत्येक माह इन्हें एक हजार और पंद्रह सौ रुपये सरकार की तरफ से प्रत्येक महीना दिया जाएगा। जी।
जी, बहुत शुक्रिया राजेश आपका तमाम जानकारी के लिए।